नमस्कार, मैं सौम्या दिबौलिया और आप देख रहे हैं लुक मीडिया की खास पेशकश बातचीत। आज हमारे साथ है झांसी के बबीना विधानसभा के समाजवादी पार्टी से माननीय Yashpal Singh Yadav. सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। सर, मैं आपसे पहला सवाल पूछना चाहूँगी, आपने लंदन के यूरोपियन स्कूल से एमबीए किया, फिर सर क्या कारण था कि आपको यहाँ पॉलिटिक्स में आना पड़ा?
नहीं, मैं एमबीए के बाद मैंने काफ़ी साल काम किया है, मैंने जॉब भी की है, फिर मैंने अपनी इंडस्ट्री भी सेटअप की है। उसके बाद मैं 2017 में राजनीति में आया हूँ। तो पाँच छः साल काम करने के बाद फिर उसके बाद मैं राजनीति में आया हूँ।
अच्छा सर, दो दो चार साल आपने वहीं पे लंदन में ही काम किया है?
नहीं, इंडिया में भी काम किया।
इंडिया में। ओके सर, मेरा सेकंड सवाल ये है कि आपका जो नया सवेरा ट्रस्ट है उसके आप मुख्य ट्रस्टी हैं, तो आप उसके बारे में हमें कुछ बताइए।
नया सवेरा ट्रस्ट एक सोशल कॉज के लिए एक बनाया हुआ एक एनजीओ है, जिसमें हम, मेरी कंपनी और कुछ और कंपनियां जो हमारे एसोसिएट्स हैं वो सीएसआर के थ्रू डोनेट करते हैं और हम लोग कुछ सोशल एक्टिविटीज़ प्लान करते हैं बच्चों की पढ़ाई के लिए। जैसे अभी कोविड का समय था तो कोविड के टाइम पे मेडिकेशन के लिए, फार्मर्स के लिए, एजुकेशन के लिए, तो ऐसे बहुत सारे काम हैं जो हम नया सवेरा ट्रस्ट से करते हैं। और अब तो हमने तो बबीना विधानसभा क्षेत्र में दो तीन जगह सेंटर भी खोले हुए हैं, तो उससे लोगों की सहायता करते हैं। तो नया सवेरा ट्रस्ट एक आप कह सकते हैं कि सोशल कॉज के लिए एक हमारा बनाया हुआ एक एनजीओ है जो लोगों की मदद करता है।
सर, आपने कोरोना में भी काफ़ी हेल्प की है उसी के उसी के ज़रिए से।
हाँ जी।
ठीक। सर, मेरा थर्ड सवाल है कि समाजवादी पार्टी पर परिवारवाद के बहुत सारे लोग उस पर बातें करते हैं, आपके ऊपर भी जो विरोधी पार्टियां हैं वो काफ़ी बोलती होंगी, तो आप इसके लिए कुछ बोलना चाहेंगे?
नहीं, मैं नहीं मानता समाजवादी पार्टी में परिवारवाद है। आप अगर कोई व्यक्ति योग्य है राजनीति में, परिवारवाद में आपको क्या मिल जाएगा भाई? कोई पैदा होते ही एमएलए एमपी तो बन नहीं जाएगा, वो अपने बेटे को सिर्फ मौका दे सकता है, चुनती तो जनता है। अगर आज अखिलेश यादव जी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो सभी पार्टी के सब, हर एक व्यक्ति उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष देखना चाहता है, उनके सपोर्ट में है, इसलिए वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि ये कोई सही बयान है। हाँ, ये ये बात सही है कि जब वकील होते हैं, डॉक्टर होते हैं, उनका बेटा अगर वकालत करेगा तो उसका सामान्य ज्ञान आम आदमी से ज़्यादा होगा, तो एक प्लेटफॉर्म ज़रूर मिलता है। लेकिन कोई ये कहे कि नहीं परिवार की वजह से किसी व्यक्ति को सब कुछ मिल रहा है, तो ऐसा नहीं है। राजनीति में सब कुछ जनता देती है, जनता चुनती है। अगर परिवार का व्यक्ति है और जनता उसे चुन रही है तो क्या गलत है? तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई गलत है या ये कोई परिवारवाद है।
सर, आपके हिसाब से मतलब लोग हैं, उनका काम है कहना, तो वो कहते रहते हैं।
जी बिल्कुल।
जी सर, काफ़ी कई सालों से बुंदेलखंड के राज्य बनने की चर्चा तो चली रही है, तो अगर आपकी सपा पार्टी आती है तो क्या बुंदेलखंड बनेगा राज्य?
देखिए, बुंदेलखंड राज्य की जो मांग है वो जब पूरी हो सकती है क्योंकि बुंदे बुंदेलखंड तीन तीन सरकारों के बीच का आ, मुद्दा है। उत्तर प्रदेश सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, केंद्र सरकार। हमारी पार्टी सिर्फ उत्तर प्रदेश में सत्ता में है, तो एक तरीके से हमारी पार्टी का इस मुद्दे पे कोई स्टैंड इसलिए नहीं है क्योंकि हम मध्य प्रदेश में कुछ नहीं कर सकते, केंद्र में कुछ नहीं कर सकते। तो ये उन पार्टियों के लिए मुद्दा है और मुद्दा ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है और हम भी चाहते हैं कि बुंदेलखंड राज्य बने, लेकिन ये जब बनेगा जब स्वेच्छा से तीनों दोनों राज्यों की सरकारें प्रपोजल केंद्र सरकार को भेजेंगी और केंद्र सरकार उस पर काम करे तो राज्य बनाने पे। तो इसके लिए जिन पार्टियों ने अभी तक इसको मुद्दा बनाया है उन लोगों ने तो पहल की नहीं है, तो आने वाले समय में अगर मौका मिलेगा तो हम लोग बिल्कुल इस पे पहल करेंगे और इस मुद्दे को उठाएंगे,
सर आप मतलब कोशिश करेंगे कि बन जाए?
पुरजोर कोशिश करेंगे।
ओके सर, जैसे अभी विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, इसमें आपके चुनावी मुद्दे क्या रहेंगे?
चुनावी मुद्दे कुछ हमारी पार्टी के मुद्दे हैं। हम लोगों ने बहुत सारी अभी काम चल रहा है, बहुत सारी योजनाएं अपनी लेके आए हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से जो सबसे बड़ी चीज़ तो है जो क्राइम का हाल है उसको हमें कंट्रोल करना है। आने वाले समय में जो किसानों की हालत है उत्तर प्रदेश में उसको बदलना है। बिजली और बाकी महंगाई जो बढ़ रही है चीज़ों की उस पर अंकुश लगाना है। तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं। शिक्षा के क्षेत्र में समाजवादी पार्टी ने पहले भी अच्छा काम किया, इस बार हमें और बेहतर काम करना है। इन सभी मुद्दों पर जैसे पार्टी स्टैंड ले भी रही है, जैसे 300 यूनिट बिजली हमने फ्री दी है, पेंशन योजना में बढ़ोतरी कर रहे हैं, स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर करने का प्रयास कर रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उसकी भी घोषणाएं की हैं। तो इस तरीके से हमें कई क्षेत्रों में काम करना है और कुल मिला के ये पूरी जो व्यवस्था पिछले पाँच साल से चली आ रही है इसको बदलना है।
सर बिल्कुल, जो आपको वोट देंगे वो चाहेंगे ही कि आप अभी ये जो स्वास्थ्य का है ये कुछ ज़्यादा ही हो गया था कोरोना के टाइम पे, ये यही सही हो जाए अभी तो, क्योंकि थर्ड वेव आने का सुन रहे हैं ना कि फिर आएगी, इसलिए। सर आप मेरे चैनल के माध्यम से आप युवाओं को कुछ बोलना चाहेंगे?
मैं देश के सभी सम्मानित नौजवान, हमारे प्रदेश के नौजवानों से आग्रह करूंगा कि 2022 की शुरुआत बदलाव से करें। एक बहुत महत्वपूर्ण समय है। आज प्रदेश में युवाओं के पास कोई भी कोई भी ऐसा रोज़गार नहीं है, कोई भी काम नहीं है। बिल्कुल जो हमारी युवा आबादी है वो एकदम बेकार घूम रही है और उसको और बेकार किया जा रहा है। तो युवाओं को अवसर मिले, युवाओं को काम करने का मौका मिले, नौकरियां मिलें, इसके लिए आप इन चीज़ इन मुद्दों को लेके सरकार का चयन कीजिएगा। मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं करता, मैं कहता हूँ बिल्कुल फेयर होके आप लोग देखिएगा कि किस मुख्यमंत्री ने ज़्यादा बेहतर काम किया, किस पार्टी ने ज़्यादा बेहतर काम किया और कौन आगे ज़्यादा बेहतर आप लोगों के लिए काम कर सकता है। क्योंकि आप लोगों के भविष्य की बात है। जो लोग आज बेरोजगार हैं और अगले पाँच साल उनको रोजगार नहीं मिला तो वो जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे। तो ये उनके भविष्य की बात है। तो ना जात पात ना कोई धर्म, इसके आधार पर वोट मत कीजिएगा। आप सिर्फ अपना भविष्य देख के वोट कीजिएगा।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए।
Thank you.
हम इस बातचीत को यहीं समाप्त करते हैं और ऐसी ही बातचीत आपके सामने लेते रहेंगे। तब तक जुड़े रहिए लुक मीडिया से एक मिनट हमारे साथ।